Hello and welcome to the worldwidepost. दोस्तों, China, यूएसए और AUKUS को लेकर बड़ी खबर निकल कर आ रही है। शुरुआत करने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, क्या वाकई में China और अमेरिका के बीच में पीस एग्रीमेंट हो रहा है? मैं ये इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि यूएसए की ट्रेजरी सेक्रेटरी यानी कि finance minister Janet Yellen China में है और China को जाकर इन्होंने कहा कि जी यूएसए China रिलेशंस ज़्यादा स्टेबल हो चुके हैं और अमेरिका China से अलग नहीं होना चाहता। सुनने में ना <laughs> कितना इंटरेस्टिंग दिख रहा है ना कि अमेरिका China से अलग नहीं होना चाहता, लेकिन दूसरी तरफ अमेरिका China के खिलाफ ना एक न्यूक्लियर यूनियन को एक्सपैंड कर रहा है। जी हाँ, मैं AUKUS के बारे में बात कर रहा हूँ। ये एक मिलिट्री क्लब है जिसमें तीन मेंबर्स है, Australia, यूनाइटेड किंगडम और यूनाइटेड स्टेट्स, इसलिए इसका नाम AUKUS रखा गया है। AUKUS चाहता है कि वो अब और कंट्रीज को शामिल करें इनके ग्रुप में। बेसिकली AUKUS अपने आप को एक्सपैंड करने की कोशिश कर रहा है ताकि China को काउंटर कर सके। कई कंट्रीज के नाम उठाए जा रहे हैं, जैसे कि जापान, सोर्सेस के हिसाब से जापान को शामिल करने की कोशिश की जा रही है और दूसरे कंट्रीज भी इस लिस्ट में शामिल है, जैसे कनाडा, न्यूजीलैंड और साउथ कोरिया। ये कंट्रीज ने ना इसका इजहार भी किया कि वो AUKUS में शामिल होना भी चाहते हैं और पता नहीं जब ये सब कंट्रीज एक बार AUKUS में शामिल हो जाएंगे ना, फिर ये अपना एक्रोनियम मतलब कैसा फिट करेंगे, कैसा रखेंगे, वो मुझे आइडिया नहीं है। लेकिन दोस्तों सवाल ये है कि असल AUKUS मेंबर्स AUKUS को क्यों एक्सपेंशन करना चाहते हैं? तो देखिए जी, वो उम्मीद करते हैं कि जब ज़्यादा कंट्रीज AUKUS ग्रुप में ज्वाइन करेंगे तो वो China को Indo-Pacific रीजन में काउंटर कर सकते हैं, China को रोक सकते हैं, चाइनीज इन्फ्लुएंस को क्रैक कर सकते हैं। लेकिन आपके दिमाग में ना एक क्वेश्चन आना चाहिए कि जी ठीक है, Indo-Pacific में AUKUS अपने आप को एक्सपैंड करना चाहता है, लेकिन क्या India भी इसमें शामिल है? क्या हमारा प्यारा भारत इस कन्वर्सेशन का हिस्सा है? तो देखिए जी, ऑफिशियल तौर पर कोई ऐसा स्टेटमेंट तो नहीं निकल कर आया है, लेकिन पास्ट में ना ये आइडिया पर, ये सोच पर चर्चा की गई थी कि India को AUKUS में लाना चाहिए जब AUKUS बना था। रियलिटी में व्हाइट हाउस ने AUKUS वाले ख्याल को हंसकर ठुकरा दिया था। मैं चाहता हूं कि आप वो पूरी वीडियो क्लिप को देखें।
AUKUS, what would it become? Jocus? Jaiaucus?
<laughs> Awkward AUKUS?
<laughs>
I don't know, something like that, yeah.
Look, I, I think, David, that um, the announcement of AUKUS last week was not meant to be an indication, and I think this is a message the president also sent to uh, his uh, to Macron, uh, that there's no one else who will be involved in security in the Indo-Pacific.
तो साफ साफ हम यहाँ पर देख सकते हैं कि व्हाइट हाउस के स्पोक्स पर्सन जेन के मुताबिक AUKUS में कोई एक्स्ट्रा कंट्री शामिल नहीं होगा। लेकिन गाइस, ये कुछ तीन साल पहले की बात थी। लगता है कि अब बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन का दिल बदल गया है। पिछले साल से अलायंस को बढ़ाने का ख्याल बढ़ चुका है। 2023 में यूनाइटेड किंगडम ने India के लिए पिच किया था। ब्रिटिश लॉ मेकर्स ने India के शामिल होने को अगस्त के मंथ में सपोर्ट किया था और रिपोर्ट्स ने स्पेकुलेशंस को और भी ज़्यादा मजबूत कर दिया था। जैसे कि ये रिपोर्ट जिसमें कहा गया कि इंडियन ऑफिशियल्स और AUKUS नेशंस ने एक इनफॉर्मल बैठक की थी। उन्होंने एमर्जिंग टेक्नोलॉजीज जैसे artificial intelligence, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर और साइबर टेक पर ऑफिशियल्स के साथ बातचीत की थी। रिपोर्ट्स कहती है कि AUKUS नेशंस चाहते थे कि India AUKUS में शामिल हो और वो India के साथ काम करना चाहते थे। इन सब फील्ड में ना अब एक्सपेंशन प्लान्स इसी तरह की शक्ल ले रही है। AUKUS अलायंस इसे पिलर टू कहता है, जिसका मतलब करंट मेंबर्स नए मेंबर्स के साथ डील करेंगे, साथ ही साथ वो मिलकर एडवांस टेक्नोलॉजीज पर डेवलपमेंट करेंगे, जैसे कि artificial intelligence, हाइपरसोनिक मिसाइल और क्वांटम टेक्नोलॉजीज जैसे सेक्टर पर यहाँ AUKUS कंट्री द्वारा काम किया जाएगा। अगर India इसमें शामिल होता है ना तो न्यू पॉसिबिलिटीज खुल सकते हैं यहाँ पर। ये अलायंस को ज़्यादा वेटेज मिल सकता है, स्पेशली China के केस में, क्योंकि Australia ही एक लौता कंट्री है Indo-Pacific रीजन में जो AUKUS ग्रुप को ज्वाइन किया है। लेकिन आपके दिमाग में ना क्वेश्चन आना चाहिए कि जी क्या India AUKUS को ज्वाइन करेगा, नहीं करेगा? तो देखिए जी, मेरा बहुत बड़ा नो है इसमें, क्योंकि India के लिए मुश्किल होगा। ट्रेडिशनल तौर पर न्यू दिल्ली किसी भी मिलिट्री ब्लॉक या अलायंस में शामिल नहीं होता। हम हमारी खुद की सेल्फ फॉरेन पॉलिसी पर चलते हैं, हम इंडिपेंडेंट है। भारत अपनी strategic autonomy का इस्तेमाल करना पसंद करता है। दोस्तों, जो चीज़ AUKUS हमारे लिए करेगा ना, वो चीज़ को हम AUKUS में शामिल नहीं होकर भी कर सकते हैं, क्योंकि देखो अगेन शुरुआत में ना AUKUS ये एक military alliance के तौर पर नहीं पैदा हुआ था, बल्कि फ्रांस को नाराज कर कर सबमरीन डील के तहत AUKUS का जन्म हुआ था। और इन सबमरीन डील के तहत Australia एक फ्लीट खरीद रहा है, आठ nuclear submarine United Kingdom submarine का डिजाइन बना रहा है, तो वेरास अमेरिका टेक्नोलॉजी सप्लाई कर रहा है। ये दोनों कंट्री मिलकर Australia को सबमरीन बनाकर देने वाले हैं। यही AUKUS का मेन पार्ट है। हाँ, वो अलग बात है कि आगे चलकर नेटो की तरह ये एक एलाई या फिर मिलिट्री ग्रुप बन सकता है, पॉसिबिलिटीज हाई है यहाँ पर। और दोस्तों, हम China के साथ बॉर्डर भी शेयर करते हैं, तो हम बिल्कुल भी नहीं चाहेंगे कि India की रिलेशनशिप जो पहले से China के साथ खराब है वो और भी ज़्यादा यहाँ पर खराब हो जाए। दोस्तों, China इन डेवलपमेंट्स को बहुत गौर से देख रहा है। China ने AUKUS expansion के खिलाफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका को वार्न किया है। China ने आगे यह भी कहा कि यूनाइटेड किंगडम, Australia region के कंट्रीज और इंटरनेशनल कम्युनिटी के वाइड स्प्रेड कंसर्न्स को नज़रअंदाज कर रहे हैं और यहाँ पर न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन का रिस्क भी ज़्यादा बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। और आने वाले समय में जिस तरह से सेमीकंडक्टर का यूजेज बढ़ रहा है, मैं शॉक नहीं होऊंगा कि जी इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि यूएसए अगस्त में ताइवान को भी शामिल कर ले ताकि ताइवान से सेमीकंडक्टर खरीदा जाए, क्योंकि AI, quantum computing, hypersonic missile program, ये सब के लिए एक सेमीकंडक्टर की ज़रूरत होती है। दुनिया को इसकी शॉर्टेज महसूस हो रही है, लेकिन ताइवान the semiconductor making country यहाँ पर आता है तो यूएसए और AUKUS के लिए ये एक फ़ायदा साबित होगा और China को इससे एक बहुत बड़ा सेटबैक देखने को मिलेगा।
अगर China वॉर शुरू करता है तो ये एशिया पैसिफिक रीजन में arms race को तेज कर देगा और रीजियन पीस और स्टेबिलिटी को कमजोर कर देगा। China को इस बात का ग्रेव कंसर्न है क्योंकि यहाँ पर ना बात China की इकोनॉमी पर आ रही है और India के केस में चाहे India AUKUS में शामिल हो या फिर ना हो, India के पास अभी भी इंडिविजुअल ऑप्शंस मौजूद है। जो काम हम AUKUS के अंदर रहकर कर सकते हैं वो काम हम आराम से बिना AUKUS को ज्वाइन हुए भी कर सकते हैं। और वैसे भी गाइस India रेगुलर तौर पर AUKUS मेंबर्स के साथ मिलिट्री एक्सरसाइजेस में शामिल होते रहता है, ड्रिलिंग्स में शामिल होता है और साथ ही कंट्रीज जैसे यूनाइटेड स्टेट्स के साथ China के बारे में मिलिट्री इंटेलिजेंस शेयर करने का रिकॉर्ड भी है India के पास। तो AUKUS के साथ मिलकर काम करने के लिए न्यू दिल्ली को सच में मेंबर होना ज़रूरी नहीं है। India बिना AUKUS को ज्वाइन करे ही बेहतर है, गुड है। हम China के साथ और भी ज़्यादा रिलेशनशिप ख़राब नहीं करना चाहते हैं, हम इसे पीक पर नहीं लेकर जाना चाहते, क्योंकि एट द एंड देखो India China एक नेबर कंट्री से, क्योंकि Geopolitics में ना फ्रेंड को एनिमी, एनिमी को फ्रेंड में बदल दिया जा सकता है, लेकिन एक पड़ोसी को नहीं बदल सकते। तो ये कुछ अपडेट्स थी जो मैंने आप तक लाया है। आपका ओपिनियन क्या है नीचे लिखिएगा कमेंट में, मैं उन्हें हार्ट दे दूंगा। और अगर मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव दिखे तो इंटरनेशनल अफेयर्स के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching, thank you for hearing and I always.